हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं आ, हमारे चैप्टर के एक नए टॉपिक के ऊपर जिसका नाम है domestic electric circuits. भाई प्रीवियस सेशंस में हमने बात करी थी जनरेटर्स की कि किस तरह से जनरेटर्स जो मैकेनिकल एनर्जी है उसको कन्वर्ट करते हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, मतलब कि किस तरह से इलेक्ट्रिक जनरेटर्स करंट प्रोड्यूस करते हैं, ये हमने देख लिया। अब ये जनरेटर्स कहाँ प्रेजेंट होते हैं? क्या हमारे घर में प्रेजेंट होते हैं? मतलब हमारे घरों में क्या बिजली बनती है? बिल्कुल भी नहीं भाई। इसके लिए अलग से पावर प्लांट स्टेब्लिश किए जाते हैं और उन पावर प्लांट्स में इलेक्ट्रिक जनरेटर्स होते हैं, वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं और यही इलेक्ट्रिसिटी पावर प्लांट से कहाँ तक आती है? हमारे घरों तक आती है। तो domestic electric circuits में हमें पढ़ना क्या है? हमें ये पढ़ना है कि हमारे घरों में जो इलेक्ट्रिसिटी आ रही है वो किस तरह से आ रही है। तो आज के सेशन का टारगेट हो गया सेट। हमें क्या समझना है? Domestic electric circuits. तो अब जब सेशन का टारगेट हो गया सेट तो फटाफट से सेशन भी कर देते हैं start. So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहां पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलने वाले हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि magnet brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि magnet brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट करते हैं आज का ये हमारा सेशन, जहाँ पे हम समझने की कोशिश करेंगे कि भाई domestic electric circuits क्या होते हैं। अब अभी आपको मेरे पीछे दिख रहा होगा एक काफी बड़ा सा मैप, जहां पे आपको कुछ टाइप के वायर्स दिख रहे हैं, एक मेन फ्यूज दिख रहा है, एक इलेक्ट्रिसिटी मीटर दिख रहा है, एक मेन स्विच दिख रहा है और यहाँ पे आपको बताया गया है कि किस तरह से electrical appliances, various electrical appliances हमारे घरों में जो रहते हैं वो आपस में पैरेलली कनेक्टेड होते हैं। तो बेसिकली आज हम इस सेशन में समझने की कोशिश करेंगे इस मैप को ही। स्टार्ट कहाँ से करेंगे? स्टार्ट हम करेंगे अपने घर से ही। यूजुअली हमें हमारे घरों में कुछ इस तरह का दो इलेक्ट्रिक बोर्ड्स देखने को मिलते हैं। इलेक्ट्रिक बोर्ड्स में क्या होता है भाई, एक सॉकेट होता है या एक से ज़्यादा सॉकेट भी होते हैं और कुछ स्विचेस प्रेजेंट होते हैं। अब हमारा जो फोकस है ना वो इन स्विचेस पे नहीं है। स्विचेस हमें पता है ऑलरेडी ऑलरेडी क्या होते हैं ये हमें पता है, ठीक है। तो हम स्विचेस पे तो फोकस नहीं करने वाले हैं। हमारा फोकस किस पे होगा? हमारा फोकस होगा इन सॉकेट्स पे। तो हमारे घर में डिफरेंट क्या होते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड्स होते हैं। इन इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड्स में आपको दो टाइप के सॉकेट देखने को मिलते हैं, एक ये वाला सॉकेट और एक ये वाला सॉकेट।
जब आपको अपना फ़ोन फ़ोन चार्ज करना है, ठीक है, या आपको ब्लो ड्रायर वगैरह चलाना है, तो आप क्या करते हो, आप ये वाला सॉकेट यूज करते हो। जब आपको अपना लैपटॉप वगैरह चार्ज करना होता है या आपको गीज़र ऑन करना है, ठीक है, या आपको एसी ऑन करना है, आपको अपनी टेलीविज़न ऑन करना है या रेफ्रिजरेटर ऑन करना है, उस केस में उन सभी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस का जो प्लग है वो कहाँ लगाओगे आप, इस वाले सॉकेट पे लगाओगे। तो ये चीज़ तो हमें समझ में आई कि भाई डिफरेंट इलेक्ट्रिकल बोर्ड्स होते हैं हमारे घर में, उन इलेक्ट्रिकल बोर्ड्स में हमें दो टाइप के सॉकेट देखने को मिलते हैं। अब सवाल ये है कि ये दो टाइप के सॉकेट क्यों मिलते हैं हमें, क्यों नहीं हम एक ही सॉकेट में जहां पे हम अपना फोन चार्ज कर रहे हैं, जहां से हम ब्लो ड्रायर ऑन कर रहे हैं, वहीं पे क्यों नहीं हम अपना गीजर का प्लग भी फिट कर सकते हैं? ये है समझने वाली बात। तो सबसे पहले तो हम आपको ये जो सॉकेट्स में जो होल्स दिख रहे हैं ना, इनके ऊपर थोड़ी सी चर्चा करते हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ पे बताने वाली हूँ आपको कि भाई इन तीनों होल्स में जो आपको नॉर्मल सॉकेट में जो होल्स दिखते हैं उसमें होता क्या है। तो ये क्या बना दिया मैंने, एक सॉकेट बना दिया, इसमें मैं बना रही हूँ तीन होल्स, ठीक है। अब इन होल्स के अंदर क्या होता है भाई, इन होल्स के अंदर जाते हैं वायर्स। कौन कौन से वायर भाई, अलग अलग टाइप के वायर। टोटल तीन वायर होते हैं। इस वाले होल में जाएगा लाइव वायर, इस वाले होल में जाएगा न्यूट्रल वायर और इस वाले होल में जाएगा क्या, एक अर्थिंग का वायर। पहले मैंने आपको बताया था कि भाई तीन होल्स होते हैं एक सॉकेट में और तीनों में ही अलग-अलग वायर्स जाते हैं। इस वाले में लाइव वायर जाएगा, इसमें न्यूट्रल जाएगा और इसमें अर्थिंग जाएगा। लाइव वायर को हम पॉजिटिव वायर भी कहते हैं, न्यूट्रल को हम नेगेटिव भी कहते हैं। लाइव वायर का काम क्या होता है, लाइव वायर का काम होता है करंट अंदर लेकर के जाना। इसका काम क्या होगा भाई, करंट को अंदर लेकर के जाना। न्यूट्रल वायर का काम क्या होता है, न्यूट्रल वायर का काम होता है करंट को बाहर की तरफ लेकर के आना। अब सवाल ये है कि यार हम तो हमेशा से यही चाहते थे कि हमारे सॉकेट में क्या हो, करंट हो, तभी तो आप वेरियस इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस का प्लग फिट करते हो, प्लग इन करते हो, तो वो इलेक्ट्रिकल अप्लायंस क्या करने लगता है, स्विच ऑन हो जाता है, वो चलने लगता है। लेकिन आप तो यहाँ पे बात कुछ अलग ही कर रहे हो। आप बोल रहे हो कि एक वायर जो है वो करंट अंदर लेकर के जाएगा और दूसरा वायर क्या करेगा, करंट को बाहर लेकर के आएगा। अगर हमें करंट सॉकेट के अंदर चाहिए है तो हम उसे बाहर क्यों निकाल रहे हैं? ये बात आपके दिमाग में जरूर आई होगी। तो इसे समझने के लिए हम बड़े ही सिंपल एग्जाम्पल से समझते हैं। सपोज यहाँ पे मैंने क्या किया है, एक बल्ब लगा दिया है।
ठीक है। अब ये जो बल्ब है इसको मैंने कनेक्ट कर दिया किसके साथ, एक बैटरी के साथ। चलो छोड़ो, यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम एक स्विच भी लगा देते हैं अपने सर्किट को और अच्छा बनाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, एक बल्ब लिया, उसको बैटरी के साथ जोड़ दिया और हमने एक स्विच भी लगा दिया। अब हमने क्या किया, स्विच ऑन कर दिया। जैसे ही स्विच ऑन करा तो ये बल्ब को ग्लो करना चाहिए था, बल्ब को जल जाना चाहिए था, लेकिन ये बल्ब तो जला ही नहीं। ऐसा क्यों भाई? सोर्स के लिए, वोल्टेज के सोर्स के लिए हमने बैटरी तो फिक्स कर दी थी। क्या होगा, ये वाला जो वायर होगा जहां पे स्विच, जिससे स्विच अटैच्ड है, वो क्या करेगा, करंट को जो हमारा बल्ब है उसके अंदर तक लेकर के जाएगा। करंट तो बल्ब के अंदर जा रहा है लेकिन बल्ब फिर भी ग्लो नहीं कर रहा। ऐसा क्यों? गड़बड़ है, क्योंकि हमें दिख रहा है साफ-साफ कि अभी हमारा सर्किट इनकम्प्लीट है। कैसे करेंगे हम अपने सर्किट को कंप्लीट? तो एक और वायर जोड़ देंगे बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से, कहां तक, बल्ब तक। जब ये हमारा ग्रीन वाला वायर नहीं था तो बैटरी करंट लेकर के बल्ब तक जा रही थी, लेकिन फिर भी बल्ब ग्लो नहीं करा। अब क्या होगा, जैसे ही हमने दूसरा वायर जोड़ा, ये करंट क्या होगा, बल्ब के थ्रू बाहर आ जाएगा इस ग्रीन वाले वायर में, और इस ग्रीन वाले वायर से कहाँ चला जाएगा, बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल तक चला जाएगा। तो अब हो गया क्या हमारा सर्किट कंप्लीट। तो क्या इस कंप्लीट सर्किट में बल्ब ग्लो करेगा? जी हाँ, बिल्कुल करेगा। तो इस ग्रीन वायर का आपको सिग्निफिकेंस समझ में आया होगा कि जब तक ये ग्रीन वायर नहीं होगा आपका सर्किट कंप्लीट नहीं होगा। ये ग्रीन वायर कर क्या रहा था भाई, ये ग्रीन वायर करंट को बाहर ही तो लेकर आ रहा था। अगर हमारे सर्किट में ये रेड वाला वायर जरूरी है जो कि करंट को बल्ब के अंदर लेकर के जा रहा है, तो ग्रीन वायर भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि ये करंट को बल्ब से बाहर लेकर के आ रहा है। तो अगर हमें अपने बल्ब को ग्लो कराना है या उसको जलाना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, दो वायर्स अटैच करने पड़ेंगे। एक वायर जो कि करंट उसके अंदर लेकर के जाएगा, दूसरा वायर जो उससे करंट बाहर लेकर के आएगा। अब अगर आपको ये चीज समझ में आई होगी तो क्या हमारा ये जो सेटअप है ये समझ में आया आपको कि अगर लाइव वायर करंट को होल के अंदर लेकर के जा रहा है तो एक न्यूट्रल वायर भी होना चाहिए जो कि क्या करेगा, करंट को अंदर बाहर लेकर के आएगा। ठीक है, करंट को क्या होगा, बाहर लेकर के आएगा। अब सवाल ये है कि इस न्यूट्रल वायर में करंट बाहर कब जाएगा? वो तभी जाएगा जब आप क्या करोगे, स्विच ऑन करोगे। जब आपने क्या करा है, स्विच ऑन किया है, तभी जो है ना वायर, वायर के थ्रू करंट अंदर गया और फिर इस न्यूट्रल वायर के थ्रू बाहर आ गया।
तो क्या हम ये बोल सकते हैं कि न्यूट्रल वायर को टच करना सेफ है? टेक्निकली देखा जाए तो ये चीज सही हो सकती है। क्यों? अगर आपने स्विच ऑफ करके रखा हुआ है तो करंट सिर्फ अभी कहाँ है, लाइव वायर में ही है, न्यूट्रल वायर में नहीं है। जैसे आप स्विच ऑन करोगे करंट फ्लो होने लगेगा और न्यूट्रल वायर से बाहर निकलने लगेगा। तो टेक्निकली देखा जाए तो न्यूट्रल वायर को टच करना स्विच ऑफ कंडीशन में, स्विच ऑफ स्टेट में सेफ है, लेकिन फिर भी नहीं करा जाता। क्यों नहीं करा जाता? क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि पीछे कहीं दीवार में कहीं लाइव और न्यूट्रल वायर आपस में क्या हो जाते हैं, चिपक जाते हैं, कुछ फॉल्ट हो जाता है। तो उस केस में क्या होगा, करंट जो है लाइव वायर से न्यूट्रल वायर में चला जाएगा। लाइव वायर में हमेशा करंट रहेगा ही रहेगा, चाहे आप स्विच ऑन कर दो या ऑफ कर दो। शायद इसीलिए इसे हम पॉजिटिव वायर भी कहते हैं। लेकिन न्यूट्रल वायर में करंट कब आएगा? जब आप स्विच ऑन करोगे, ठीक है, जब आप स्विच ऑन करोगे तभी करंट जो है अंदर जाकर के वापस आएगा। इधर की तरह देख लो ना, जब मैंने स्विच ऑफ किया है, जब मैंने स्विच ऑफ किया तो इस वायर में करंट तो अभी भी है, लाइव वायर में, रेड वाले वायर में करंट तो अभी भी है, लेकिन इस ग्रीन वायर में क्या कोई करंट होगा? नहीं होगा। क्यों? क्योंकि अभी तक करंट हमारे इलेक्ट्रिकल अप्लायंस तक पहुंचा ही नहीं है। लाइव वायर में तो करंट हमेशा रहेगा, लेकिन अभी तक हमारे बल्ब में करंट पहुंचा ही नहीं है। कब? जब हमने अपना स्विच ऑफ करके रखा है। तो अगर हमारे बल्ब में करंट नहीं है तो उससे वापस ले जाने वाला जो ग्रीन वायर है उसमें करंट कहां से आएगा? जैसे ही हमने स्विच ऑन किया, बल्ब ने करंट ले लिया, बल्ब से फिर कहां गया? ग्रीन वाले वायर में, और ग्रीन वाले वायर में अब आ गया करंट। तो जब स्विच ऑन होगा तभी ग्रीन वाले वायर में करंट आएगा। सिमिलरली जब आपने स्विच ऑन किया है तभी न्यूट्रल वायर में क्या होगा? करंट आएगा। तो देखा जाए टेक्निकली तो स्विच ऑफ स्टेट में न्यूट्रल वायर को टच करना सेफ है, लेकिन हम फिर भी नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि हमें नहीं पता कि भाई कहीं दीवार में कोई फॉल्ट तो नहीं है, कहीं लाइव और न्यूट्रल वायर आपस में चिपक तो नहीं गए। अगर चिपक गए होंगे तो लाइव वायर का जो करंट है वो न्यूट्रल वायर में भी आ जाएगा। ऐसा क्यों होगा भाई? क्योंकि हमारा जो लाइव वायर है ना वो 220 वोल्ट पे होता है और जो हमारा न्यूट्रल वायर है वो किस पे होता है? 0 वोल्ट पे होता है। लाइव वायर होगा 220 वोल्ट पे, न्यूट्रल वायर होगा 0 वोल्ट पे। तो ये जैसे ही दोनों वायर चिपकेंगे आपस में, पोटेंशियल डिफरेंस के कारण करंट फ्लो होने लगेगा। भाई हमने प्रीवियस चैप्टर में क्या पढ़ा है इलेक्ट्रिसिटी में कि करंट फ्लो कब होगा? जब पोटेंशियल डिफरेंस होता है। तो ये देखो यहाँ पे तो कितना मेजर पोटेंशियल डिफरेंस है, लाइव वायर पे है 220 वोल्ट और न्यूट्रल पे है 0 वोल्ट। जैसे ही आपस में चिपकेंगे पोटेंशियल डिफरेंस सेट हो जाएगा और करंट लाइव वायर से न्यूट्रल वायर में आ जाएगा। तो इसीलिए हम कहते हैं कि सॉकेट में किसी भी होल के अंदर नहीं डालना चाहिए उंगली, क्योंकि हमें नहीं पता कि पीछे कहीं दीवार में फॉल्ट हो रही है या नहीं, पीछे कहीं जो वायरिंग्स हैं, इलेक्ट्रिकल वायरिंग्स हैं, उसमें कहीं कोई फॉल्ट तो नहीं है, कहीं कोई लाइव वायर जाकर के न्यूट्रल वायर के साथ चिपक तो नहीं गया, कहीं न्यूट्रल वायर में स्विच ऑफ स्टेट में भी करंट तो नहीं आ रहा। इसलिए हम कभी भी उंगली नहीं डालेंगे, ठीक है। अब इसके बाद में जो तीसरा वाला वायर है अर्थिंग वायर, इसका काम क्या होता है ये हम समझेंगे थोड़े और आगे। अभी के लिए आप ये समझ लो कि ये जो अर्थिंग वायर है ना, ये भी क्या करता है, जीरो वोल्ट पे होता है, न्यूट्रल वायर की तरह ये भी जीरो वोल्ट पे होता है। अब बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए देखो, अभी तो मैंने आपको लिख के बता दिया कि ये है लाइव वायर, ये है न्यूट्रल, ये है अर्थिंग। अगर मैं आपको तीन वायर सिंपली उठा करके दे दूं और बोलूं अब इसमें से आपको लाइव कौन सा है, न्यूट्रल कौन सा है या अर्थिंग वायर कौन सा है, ये आपको डिटेक्ट करना है, तो ये आपके लिए मुश्किल वाली बात हो जाएगी ना। कैसे डिटेक्ट कर पाओगे आप कि लाइव कौन सा है, न्यूट्रल कौन सा है या अर्थिंग का कौन सा है। इसीलिए हम क्या करते हैं, इन तीनों ही वायर्स को अपना अपना एक कलर प्रोवाइड कर देते हैं। कौन सा है वो कलर, देखो इधर ध्यान से, इधर देखो, जो रेड वायर है उसे हम कहते हैं लाइव वायर, यानी कि हम बोलते हैं कि लाइव वायर को हम रेड कलर अलॉट करते हैं। रेड से आप ऐसा समझ सकते हो ना कि लाइव वायर में मैंने आपको बताया कि हमेशा करंट फ्लो करेगा, चाहे स्विच ऑन है चाहे ऑफ है, हमेशा लाइव वायर में क्या होगा, करंट फ्लो करेगा। तो करंट मतलब क्या, खतरा। और रेड किसका, रेड कलर जो है किसके लिए यूज होता है, खतरे के साइन के लिए यूज होता है, इसलिए हमने लाइव वायर को रेड कलर अलॉट कर दिया। फिर इसके बाद में आता है न्यूट्रल वायर। इस न्यूट्रल वायर को हम कलर अलॉट करते हैं ब्लैक वाला, ठीक है। और जो हमारा अर्थिंग वायर वाला है उसको हम ग्रीन कलर अलॉट करते हैं। लेकिन ये जो कलर कोडिंग है, ये जो कलर अलॉटमेंट है, ये पुराना है। अब न्यू कलर कोडिंग आ चुकी है। न्यू कलर कोडिंग के अकॉर्डिंगली जो हमारा लाइव वायर है उसको ब्राउन कलर दिया गया है, जो न्यूट्रल वायर है उसको ब्लू कलर दिया गया है, और जो हमारा अर्थिंग का वायर है उसको ग्रीन या येलो कलर दिया है। भाई हमारे हिसाब से तो जो पुरानी वाली कलर कोडिंग थी ना वो मच बेटर थी। क्यों? क्योंकि ये जो कलर अलॉटमेंट था ये सेंसिबल था कि अच्छा जो हमारा लाइव वायर है उसमें हमेशा करंट जाएगा, इसलिए उसको हमने खतरे वाला कलर दे दिया। इसको हमने न्यूट्रल वायर को हमने ब्लैक दिया, क्यों? क्योंकि न्यूट्रल है ना, तो एक न्यूट्रल कलर दे दिया, ब्लैक कलर दे दिया, और अर्थिंग को हमने ग्रीन दे दिया। लेकिन ये जो कलर कोडिंग है इसका तो कोई सेंस बन नहीं रहा है, लेकिन फिर भी अब आपको पता होना चाहिए कि पहले क्या कलर कोडिंग होती थी और अब क्या कलर कोडिंग यूज की जा रही है। I hope इतनी कहानी आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। तो हमने क्या फोकस किया है भाई, हमने अभी तक क्या क्या पढ़ लिया?
हमने ये पढ़ लिया कि हमारे जो सॉकेट्स होते हैं उसमें कौन-कौन से तीन तरह के वायर्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे बनाना चाहूँ, मेरे यहाँ पे पास क्या है, यहाँ पे मेरे पास एक सॉकेट है जिसमें मैं यहाँ पे तीन होल्स बना देती हूँ। तो ऊपर वाले होल में क्या जाएगा भाई, ऊपर वाले होल में जाएगा अर्थिंग का वायर, ठीक है, इसको मैं ई डब्ल्यू लिख देती हूँ, अर्थिंग का वायर। इस वाले होल में क्या जाएगा, इस वाले होल में जाएगा लाइव वायर, जिसको मैं पॉजिटिव लिख देती हूँ, ठीक है। लाइव वायर को मैं क्या से बता रही हूँ, पॉजिटिव वायर से। और ये जो दूसरा वाला होल है इसमें क्या जाएगा भाई, इसमें जाने वाला है हमारा न्यूट्रल वायर, यानी कि हमारा नेगेटिव वायर। I hope इतनी कहानी आपको समझ में आ गई होगी। अब एक ज़रूरी सवाल, हमने ये कई बार पढ़ा है कि हमारे घरों में जो वेरियस इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज होते हैं वो आपस में कैसे कनेक्टेड होते हैं, वो आपस में कनेक्टेड होते हैं पैरेलली, सीरीज में नहीं। क्यों? क्योंकि सीरीज का जो, जो सीरीज अरेंजमेंट होता है इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस का, वो काफी गड़बड़ होता है। कैसे? चलो एक काम करते हैं, हमारे पास क्या है, एक सॉकेट है, इस सॉकेट के पास क्या है, अपना एक स्विच है। फिर इसके बाद में एक और हम सॉकेट कनेक्ट करते हैं, इस सॉकेट क्या का भी क्या है, अपना एक स्विच है। तो यहाँ पे मैंने दो सॉकेट्स आपस में सीरीज में अरेंज किए हैं। पहले वाले में सपोज आपने क्या रखा था, फैन का प्लग लगा रखा था, और दूसरे वाले में आपने एसी का प्लग लगा रखा था। अब जैसे ही मैंने क्या किया, इस स्विच को ऑन किया तो मेरा फैन चलने लगा, ठीक है। और चलो इधर का भी मैंने स्विच ऑन कर दिया तो मेरा एसी भी चलने लगा। अब अगर मुझे सिर्फ अपना एसी चलाना है, फैन नहीं चलाना है, तो मैं क्या करूंगी, ये वाले स्विच को मैं क्या करूंगी, ऑफ कर दूंगी। जैसे ही ऑफ किया तो क्या अब हमारा एसी चल सकता है क्या? बिल्कुल नहीं चलेगा। क्यों? क्योंकि एसी तक सप्लाई कहां से आ रही थी, इस वाले स्विच के साथ आ रही थी। जब मैं इस स्विच को ऑन करूंगी तभी क्या होगा, फैन का जो सॉकेट है उसमें करंट जाएगा, यही करंट जो है एसी के सॉकेट में जाएगा और इस सॉकेट में फिर फर्दर सॉरी एसी के uh, जो जो स्विच है, एसी का जो स्विच है उसमें जाएगा और फिर इस स्विच से कहाँ जाएगा, एसी के सॉकेट में जाएगा। अगर मैंने फैन का ही स्विच क्या कर दिया, ऑफ कर दिया, तो एसी के स्विच में करंट कहाँ से आएगा, बिल्कुल नहीं आ पाएगा, ठीक है। और एक और चीज है, एक और चीज क्या है भाई, कि जो हमने पढ़ा है पहले भी कि सीरीज कॉम्बिनेशन में क्या होता है, करंट तो सेम जाएगा लेकिन वोल्टेज क्या हो जाएगा, वोल्टेज हो जाएगा डिस्ट्रीब्यूट।
हमारे घरों में 220 वोल्ट का वोल्टेज सप्लाई होता है और आपके घर में आपको जितने भी सॉकेट्स मिलते हैं ना, उन सभी में 220 वोल्ट का पोटेंशियल जाता है या वोल्टेज जाता है। क्यों? क्योंकि भाई हमारे घरों में जो हम डिफरेंट इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज यूज करते हैं ना, वो इस 220 वोल्ट पर ही चलते हैं। मतलब मैक्सिमम उनको बनाया ही ऐसा जाता है कि वो इस वोल्ट पर चलें। इसका मतलब क्या है कि क्या सारे ही इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज 220 वोल्ट पे चलते हैं? बिल्कुल भी नहीं। अगर हम बात करें अपने फोन की, फोन को अगर हमें चार्ज करना है तो हम, हमें इतना ज्यादा वोल्टेज की जरूरत नहीं है। हम क्या करेंगे, इस वोल्टेज को कम करेंगे। कैसे करेंगे भाई? हमारे मोबाइल फोन में जो चार्जर लगा होता है, उसका जो अडॉप्टर है उसमें क्या लगा होता है, एक ट्रांसफार्मर। वो ट्रांसफार्मर क्या करता है, इस 220 वोल्टेज को कम कर देता है। ठीक है, 220 वोल्टेज को क्या कर देगा, कम कर देगा। कम वोल्टेज मतलब कि क्या, कम करंट। भाई हमारे फोन को चार्ज होने के लिए कम करंट ही चाहिए था, कम वोल्टेज ही चाहिए था, लेकिन जो हमारे सॉकेट हैं उन सॉकेट तक तो 220 वोल्टेज पहुंच रहा है। तो क्या करेंगे, जो हमारा चार्जर है उसका, अ, उसमें लगा होता है ट्रांसफार्मर, वो ट्रांसफार्मर क्या करेगा, 220 वोल्ट को कम कर देगा रिक्वायर्ड वोल्टेज में, और यही रिक्वायर्ड वोल्टेज के अकॉर्डिंग करंट जाएगा, अ, हमारे फोन में चार्जर के थ्रू। लेकिन इतना वोल्टेज तो गवर्नमेंट हमको देती ही देती है। क्यों? क्योंकि कुछ हैवी मशीन्स भी होती हैं, जैसे कि वॉशिंग मशीन हो गया, गीजर हो गया, जिनको हम बोलते हैं कि लगभग इतना वोल्टेज चाहिए होता है चलने के लिए। अब अगर आपने क्या किया है, सपोज हमारा जो एसी है, इस एसी को भी क्या चाहिए है, 220 वोल्ट का, अ, वोल्टेज चाहिए है। यहाँ पे हमने क्या किया था, यहाँ पे हमने फैन और एसी को सीरीज में लगा दिया था। फैन का भी एक, एक अपना स्विच होता है, एसी का भी क्या होता है, एक अपना स्विच होता है। मैंने बोला कि अगर आपने फैन का स्विच ऑन किया है तभी आपका एसी चल पाएगा। क्यों? जब हम स्विच ऑन करेंगे तभी करंट फैन के सॉकेट तक पहुंचेगा, सॉकेट से निकलने के बाद एसी के स्विच तक पहुंचेगा और एसी के स्विच से निकलने के बाद एसी के सॉकेट तक पहुंचेगा। और अगर मैंने फैन का स्विच ऑफ कर दिया तो एसी के स्विच तक करंट कैसे पहुंचेगा, क्योंकि फैन के सॉकेट तक तो करंट जा ही नहीं रहा है। अब ये हो गई मुसीबत। तो आपने क्या बोला कि एक काम करते हैं मैम, जो प्रॉब्लम आ रही है वो इस किसके आ रही है, स्विच के कारण आ रही है, तो हम इस स्विच को ही क्या कर देंगे, हटा देंगे। हमने इन स्विचेस को भी हटा दिया, ठीक है। लेकिन अब देखो, ये हम पढ़ चुके हैं कि सीरीज कॉम्बिनेशन में क्या होता है, करंट तो सेम अमाउंट को फ्लो करेगा, लेकिन ये जो वोल्टेज है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। सपोज हमारे एसी को 210 वोल्ट का वोल्टेज चाहिए है, लेकिन ये कैसे कनेक्टेड है फैन के साथ सीरीज में। अब जो पहले सप्लाई में वायर के थ्रू वोल्टेज जाएगा वो वोल्टेज पहले फैन खा जाएगा, फैन के बाद कहाँ जाएगा, एसी में जाएगा। एसी को चाहिए कितना, 210 वोल्ट, उसको मिलेगा कितना, समझ लो उसे कितना मिल रहा है, 150 वोल्ट ही मिल रहा है, क्योंकि थोड़ा बहुत तो ये फैन खा गया ना, सीरीज कॉम्बिनेशन है, सीरीज कॉम्बिनेशन में वोल्टेज का डिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो पहले जैसे ही वोल्टेज आया, पहले थोड़ा सा वोल्टेज जो है फैन ने खा लिया, बचा कुचा वोल्टेज किसको दिया, एसी को दिया। कितना मिला उसको, 150, चाहिए कितना था, 210। तो क्या हमारा एसी काम कर पाएगा? बिल्कुल भी नहीं कर पाएगा। तो सीरीज कॉम्बिनेशन में, सीरीज कॉम्बिनेशन में हम अपने इलेक्ट्रिकल अप्लायंस को बिल्कुल भी कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। क्यों कनेक्ट नहीं कर सकते हैं भाई? एक तो मेन रीजन यही है कि जो वोल्टेज सप्लाई है, अलग-अलग इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस को अलग-अलग वोल्टेज चाहिए होता है, और वो वोल्टेज वो कैसे ऑब्टेन करते हैं, ट्रांसफार्मर के थ्रू। लेकिन 220 वोल्ट का जो वोल्टेज है ना, ये ऑलमोस्ट आपको सभी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को देना ही पड़ेगा। अब वो उनकी मर्जी है, उनकी रिक्वायरमेंट है कि उनको इस 220 में से कितना लेना है कितना नहीं लेना है, फिर वो ट्रांसफार्मर से अपना वोल्टेज जो है ना कम ज़्यादा करते रहेंगे, लेकिन आपको हर एक इलेक्ट्रिकल अप्लायंस को इतना तो देना ही पड़ेगा। तो सीरीज में हम नहीं लगा सकते, क्योंकि सीरीज में तो भाई अभी-अभी हमने देखा कि वोल्टेज क्या हो जाता है, डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। I hope इतनी कहानी आपको समझ में आई होगी। तो यहाँ पे हमने क्या बोला, हमारे पास था क्या, एक सॉकेट जिसमें तीन अलग-अलग क्या गए हुए थे, वायर गए हुए थे। अब हम क्या करेंगे, अब सपोज हम दूसरा भी एक सॉकेट ले लेंगे। ये हमने लिया क्या, दूसरा सॉकेट, ठीक है। इसमें भी क्या होगा, इसमें भी हम बोलते हैं कि अर्थिंग वायर जाएगा, इसमें भी क्या होगा, अर्थिंग का वायर जाएगा ऊपर वाले होल में। और फिर इसके बाद में हम बोलेंगे कि ये वाला जो होल है इसमें भी क्या जाएगा, इस वाले होल में हम बोलेंगे कि पॉजिटिव वायर, यानी कि पॉजिटिव मतलब कौन सा, पॉजिटिव मतलब कि लाइव वायर, और ये वाला जो होल होगा इसमें कौन सा वायर जाएगा, नेगेटिव वायर जाने वाला है। एक और हमने क्या कर दिया, सॉकेट बना दिया। अब क्या करेंगे, ये जो टोटल सप्लाई आ रही है दोनों ही वायर्स को हम जोड़ देंगे। सपोज हमारी जो, अ, जो हमारे जो नेगेटिव वायर है, जो लाइव, अ, जो न्यूट्रल वायर है, उसकी सप्लाई कहाँ से आ रही थी, सपोज यहाँ से आ रही थी। तो एक तार हमने खींच लिया, इस तार को हमने जोड़ दिया किसके साथ, इसको हमने थोड़ा सा और खींच दिया और ये कहाँ आ गया, यहाँ आ गया, ठीक है। कुछ इस तरह से हमारे घरों में ये लाइव वायर का भी मैं बना देती हूँ। तो कुछ इस तरह से हमारे घरों में लाइव और न्यूट्रल वायर ट्रेवल करते हैं।
जहां जहां आपको सॉकेट्स लगाने हैं आप क्या करोगे, एक वायर डाल के दो वा-, जैसे आपके पास दो वायर हैं, एक न्यूट्रल है और एक लाइव वायर है, आपको यहाँ क्या लगाना है, एक सॉकेट लगाना है। यहाँ भी आपको क्या करना है, एक सॉकेट लगाना है। कैसे लगाना है, पैरेलली लगाना है। तो आप क्या करोगे, जो मेन सप्लाई है वहां से तार डाल के अपने सॉकेट के अंदर डाल दोगे। तो इस तरह से हर एक सॉकेट में आपके पास क्या आ जाएगा, एक न्यूट्रल वायर का कनेक्शन और एक लाइव वायर का कनेक्शन। I hope इतनी कहानी अभी तक आपको समझ में आई होगी। अर्थिंग का वायर भी इसी तरह से आएगा और मेक श्योर कि ये जो अर्थिंग का वायर है ना, ये हम डालते हैं। ये जो न्यूट्रल और जो लाइव वायर है ना, ये कहाँ से आते हैं, इलेक्ट्रिक पोल से आते हैं। ये सरकार हमें ऑलरेडी डाल के देती है, लेकिन ये जो अर्थिंग का वायर है ना, इसे हम डालते हैं अपनी सेफ्टी के लिए। भाई क्या होता है ये हम देखेंगे। तो I hope यहाँ तक की कहानी आपको समझ में आ गई होगी। अब हम बात करेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में। अभी तक तो मैंने आपको बहुत ही बेसिक चीज़ें पढ़ाई हैं कि किस तरह से सॉकेट में तीन अलग-अलग टाइप के वायर्स आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन ये वायर्स आखिर आ कहाँ से रहे हैं ये तो हमने अभी तक देखा ही नहीं, यानी कि अभी हमारा डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट पूरा नहीं हुआ है। वो हम कंप्लीट करेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में। तब तक आप क्या करेंगे, सबसे पहले तो इसे जो अभी तक मैंने आपको पढ़ाया है वो रिवाइज कर लेना, और इसके बाद में आप विजिट करना हमारी ऑफिशियल वेबसाइट Magnet Brains डॉट कॉम, जहां पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलने वाले हैं प्लेलिस्ट में, साथ ही साथ सभी टॉपिक्स के वहां पे आपको होंगे नोट्स भी available. So do visit our official website Magnet Brains dot com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.